Hi friends, welcome back my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं bcg के बारे में, यानी कि brightcom group के बारे में। स्टॉक में काफ़ी सारे अपडेट आए, निवेशक बहुत सारे अपडेट देखे। स्टॉक में अभी ट्रेडिंग बंद हो चुका है। छः लाख निवेशक इसमें फंसे हुए हैं, बहुत ही बड़ा नंबर है छः लाख, समझ सकते हैं। आगे जैसे इसमें ट्रेडिंग होगा फिर से इसमें नए निवेशक फंसेंगे। बिना रिसर्च किए एंट्री लेंगे और बाद में रिसर्च करेंगे तो जाके उन्हें पता चलेगा कि स्टॉक में ट्रेडिंग तो बंद है। तो फ्रेंड्स, जिस दिन ट्रेडिंग स्टार्ट होने वाला है देखेंगे इस वीडियो में कौन सा दिन ट्रेडिंग स्टार्ट होने वाला है और क्या नए निवेशक को इसमें एंट्री लेना चाहिए या अलर्ट रहना चाहिए, सब कुछ इसमें समझने का प्रयास करेंगे। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और चैनल पे फर्स्ट टाइम अगर आपने विजिट किया है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करना, साथ में वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, मैनेजमेंट की तरफ से, बोर्ड की तरफ से काफ़ी सारे अपडेट निकल कर आए हुए हैं। लास्ट अपडेट बोर्ड ने जो दिया है, क्या उसका प्रभाव पड़ेगा जिस दिन ट्रेडिंग होगा, ये भी यहाँ पे देखने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं तेरह जून, तेरह जून को कंपनी में ट्रेडिंग हुआ था, कारोबार हुए थे, उसके बाद इसमें ट्रेडिंग बंद हो चुका है। स्टॉक ने बहुत ज़्यादा लॉस ही निकाल कर दिया है। अब देख सकते हैं पिछले एक साल में सत्तर परसेंट का लॉसेस है। तो फ्रेंड्स, नए निवेशकों को यहाँ पे हमेशा ध्यान रखना है कि गिरावट में सभी स्टॉक्स अच्छे नहीं होते हैं और अगर अच्छे हैं तो उसका थोड़ा पास्ट रिसर्च कीजिए। अगर आपको सामने फंडामेंटल के रेशियोज में सामने दिख रहा है कि नहीं बहुत अच्छा फंडामेंटल है इसका, ट्रेडिंग अभी बंद है, हो सकता है आगे आने वाला समय में खुल जाएगा तो प्रॉफिट अच्छा निकाल देगा, तो ऐसा सोचना नहीं है, उसको रिसर्च करना है, उसको देखना है क्या सही में आने वाला समय में स्टॉक परफॉर्म कर सकता है, इसके ऊपर कोई एलिगेशन तो नहीं है, कुछ गड़बड़ तो कंपनी नहीं कर रखा है। तो इस तरह से अगर आप रिसर्च करते हैं तो आपको कुछ ना कुछ तथ्य, कुछ ना कुछ लॉजिक यहाँ पे मिल जाएगा, तब जाके आप यहाँ पे सावधान हो जाएंगे। बहुत सारे लोग बिना रिसर्च के निवेश करते हैं और वो यहाँ पे फंस जाते हैं। तो अभी देखिए सत्तर परसेंट का लॉस है। अभी बहुत सारे लोग क्या करते हैं, स्क्रीनर पे जाएंगे और देखेंगे कंपनी के साइट में तो बहुत ही अच्छा अपडेट है एंड यहाँ पे लिंक भी दिया गया कंपनी का, यहाँ भी जाके देख लेंगे। तो कंपनी का इसमें क्या क्या देखेंगे निवेशक, कंपनी का मेन मेन आर ओ सी देखेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त है, आर ओ ई बहुत ही अच्छा है, फेस वैल्यू भी ठीक ही है, ई पी एस बहुत ज़बरदस्त है। इस तरह से इन्वेस्टर्स देखते हैं और बहुत ज़्यादा पैसा लगा देते हैं। पाँच परसेंट माइनस में जा रहा है, गिरावट में जा रहा है तो सस्ता भी मिल रहा है, इस तरह से निवेशक सोचेंगे। पी देखेंगे थर्टी वन है, इंडस्ट्री का पी देखेंगे वन पॉइंट थ्री फोर है और बुक वैल्यू की बात करें थर्टी फोर है। समझ सकते हैं स्टॉक कहीं ना कहीं इस रेंज तो आएगा आएगा। इस तरह से काफ़ी सारे लोग यहाँ पे सोचेंगे और इन्वेस्ट कर देंगे। जब इन्वेस्ट करेंगे तो देखेंगे इसमें ट्रेडिंग ही बंद है। तो जिस दिन ट्रेडिंग स्टार्ट होगा उस दिन यहाँ पे समझने वाली बात यही है कि स्टॉक में क्या एंट्री लेना चाहिए, ये समझने का प्रयास करेंगे। साथ में कंपनी का रिजल्ट भी निवेशक देखेगा तो यहाँ पे देखेंगे रिजल्ट कंपनी बहुत अच्छा निकाल दे रही है, लेकिन ध्यान देगा अगर तो जून तक का ही रिजल्ट है। अब देखिए जो निवेशक रिसर्च करेगा ना, थोड़ा भी रिसर्च करेगा तो उसे समझ में आ जाएगा जून तक का ही कंपनी ने रिजल्ट निकाल कर दिया हुआ है। फिर भी बहुत सारे लोग खरीदारी कर लेते हैं कि आ जाएगा या क्या होगा या नहीं होगा, ऐसा यहाँ पे सोचना नहीं है, आपको लॉजिक के दम पे काम करना है। अगर लॉजिक नहीं बैठ रहा है तो फिर एंट्री नहीं लेना है। तो जून तक का रिजल्ट है, कंपनी रिजल्ट नहीं दे रही है तो एंट्री भी नहीं लेना है। मैंने आपको पहले बताया था, जब से रिजल्ट आना बंद हुआ है तब से मैं बता रहा हूँ अभी इसमें एंट्री ना लो, एंट्री ना लो। बाकी सारे लोग एंट्री लिए भी दस रुपये के आसपास सस्ता मिल रहा था, बस रिस्क पे एंट्री लिए है तो पचास परसेंट का रिस्क तो हमेशा आपको रखना ही पड़ेगा। कभी भी पचास परसेंट अप एंड डाउन आपको देखने को मिल सकता है। चलिए आगे बढ़ते और देखते हैं कि मैनेजमेंट ने जो अपडेट दिया था, क्या उसका असर पड़ेगा जिस दिन ट्रेडिंग होगा। इससे पहले एक अपडेट आपने देखा होगा, कंपनी ने जो ट्रस्ट बनाने की कोशिश किया था वो ट्रस्ट यहाँ पे बिल्ड नहीं हो पाया। कंपनी का कहना था कि 11 जून तक में कंपनी रिजल्ट डिक्लेयर कर देगा और अगर रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ तो ट्रेडिंग बंद होना पक्का है। तो कंपनी का स्टेटमेंट यही था कि हम ट्रेडिंग को बंद नहीं होने देंगे, सस्पेंशन में नहीं जाने देंगे ट्रेडिंग को और 11 जून तक में रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे। लेकिन कंपनी ने ओनली अपनी कंपनी, मेन कंपनी का रिजल्ट डिक्लेयर किया, बाकी सब्सिडीज को छोड़ दिया। ऊपर से रिजल्ट भी आया तो बहुत ही खराब रिजल्ट आया कंपनी का। इस वजह से निवेशक यहाँ पे कहीं ना कहीं फंस गए और लॉस में चले गए। स्टॉक में लोअर सर्किट देखने को मिला बारह तारीख, फिर तेरह तारीख और चौदह तारीख को ट्रेडिंग यहाँ पे बंद कर दिया गया। तो कंपनी ने फिर से अपडेट निकाल कर दिया कि कंपनी रिजल्ट क्यों नहीं दे पाई। बोर्ड का यही यहाँ पे बात निवेशक को थोड़ा सा यहाँ पे बिलीव हो जाए तो समझ सकते हैं स्टॉक में फिर से कारोबार स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन बिलीव किसी को यहाँ पे होने वाला अभी है नहीं। यहाँ पे देख सकते हो क्वार्टर टू के रिजल्ट, क्वार्टर थ्री के रिजल्ट दोनों यहाँ पे कंपनी देने वाली है। स्टैंडअलोन रिजल्ट ओनली कंपनी ने दिया था। तो इसका डेट भी दिया है कंपनी इकतीस जुलाई 2024। कंपनी का कहना था कि जो नया इसका अकाउंटेंट है ये समझ नहीं पाया दो दिन में क्या देगा, इसलिए अपडेट नहीं आ पाया। तो डीपी शारदा एंड कंपनी अगर ये रिजल्ट दे दिया 31 जुलाई 2024 तक में तो फिर यहाँ पे बात बनेगा। और अगर कंपनी आके ये कह दे कि भाई डीपी शारदा तो रिजाइन दे दिया या कुछ और हो गया, तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे पूरा फंसाने की बात की जा रही है। तो लास्ट मौका है कंपनी के पास, और अगर कंपनी रिजल्ट 31 जुलाई तक में दे देती है तो शेयर भी यहाँ पे अच्छा मूव कर सकता है। तो सभी निवेशकों को बिलीव हो जाएगा कि कंपनी ने पहले जो भी कहा वो ठीक कर रखा है। लेकिन रिजल्ट आने के बाद अब देखिए आज तारीख है 19 और ट्रेडिंग बंद है 14 से, तो समझ सकते हैं इसका 15 दिन कंप्लीट हो जाता है 29 तारीख को, और 29 तारीख को रहता है सैटरडे यानी कि बाजार बंद रहेगा। फिर संडे तीस तारीख यानी कि बाजार बंद रहेगा। तो समझ सकते हैं जून हो गया ख़त्म, और जून ख़त्म होगा तो फिर नेक्स्ट जो डेट आ रहा है वो है एक तारीख और रहने वाला है मंडे, यानी कि मंडे के दिन ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगा। एक जुलाई को ट्रेडिंग शुरू होता हुआ देखने को इसमें मिल सकता है। पंद्रह दिन ट्रेडिंग बंद ही रहता है। जब किसी भी स्टॉक का ट्रेडिंग बंद होता है पूरा तरीके से तो पंद्रह दिन कंटिन्यू ट्रेडिंग बंद ही रहता है। उसके बाद फिर नेक्स्ट जो भी मंडे आने वाला होता है, शुरुआत का सप्ताह का शुरुआत का पहला दिन, उसमें ट्रेडिंग होता है। तो इसमें नए निवेशकों को हमेशा सावधान रहने की जरूरत है, और जिस दिन नया इसमें ट्रेडिंग होगा उस दिन इसमें एलसी भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि ऑलरेडी इसमें सेलर्स बहुत ज़्यादा पैनिक में है। तो नए निवेशक इसमें सावधान रहिएगा, एंट्री लेने का प्रयास अभी नहीं कीजिए जब तक कि कंपनी के रिजल्ट नहीं आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स थैंक्स फॉर वाचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe and hit the like button. Thank you.